अट्ठाईस अक्टूबर यानी एक दिन पहले शाहरुख खान के लिए अच्छी खबर आई। शाम के करीब साढ़े चार बजे बॉम्बे हाई कोर्ट ने आर्यन खान को जमानत दे दी। आर्यन खान पूरे छब्बीस दिन बाद अपने घर मन्नत लौटेंगे, लेकिन कुछ कानूनी प्रक्रिया की वजह से वो अभी तक जेल से बाहर नहीं आ पाए हैं। बेल ऑर्डर को कोर्ट से जेल पहुंचने में वक्त लगता है। माना जा रहा है कि शाम तक आर्यन खान घर पहुंच जाएंगे। दरअसल शाहरुख खान के लिए पिछले छब्बीस दिनों का वक्त बड़ा मुश्किल था। हालांकि अभी आर्यन पर लगे आरोप धुले नहीं हैं, अभी केस चलेगा। इस बीच बेल पर बाहर आना भी शाहरुख और उनके परिवार के लिए खुशी की बात है, क्योंकि अगले महीने दिवाली भी है। उससे पहले दो नवंबर को किंग खान का बर्थडे भी है। ऐसे में आर्यन बेल पर बाहर आकर शाहरुख का जन्मदिन साथ मना पाएंगे। हालांकि समर्थकों में कितनी खुशी है कि बेल की खबर आते ही पटाखे छूटने लगे। एक तरीके से शाहरुख खान और उनके परिवार की मन्नत पूरी हुई, क्योंकि आर्यन खान को तीन बार की कोशिश के बाद बेल मिली। सेशन कोर्ट में दो बार बेल खारिज हो चुकी थी, हाई कोर्ट से जमानत मिली। आर्यन के अलावा मुनमुन धमेचा और अरबाज मर्चेंट भी जेल से बाहर आ सकेंगे। आर्यन पिछले तीन हफ्ते से ज्यादा वक्त से आर्थर रोड जेल में बंद थे, जहां उन्हें कैदी number N nine five six यानी एन नौ सौ छप्पन मिला हुआ था। अब वो उनतीस अक्टूबर यानी आज मुमकिन है जेल से बाहर आ जाएं, अगर बेल ऑर्डर की कॉपी शाम पांच बजे से पहले आर्थर रोड जेल पहुंच जाए। आर्यन की जमानत मिलने की खबर के बाद शाहरुख की तस्वीर सामने आई। मन्नत के बाहर पटाखे जल रहे थे।
पूर्व अटॉर्नी जनरल मुकुल रोहतगी ने बोलते हुए कहा था कि आर्यन खान के पास ना तो ड्रग्स बरामद हुई और ना ही उसने ड्रग्स कंज्यूम की थी।
तीन अक्यूज को बेल ग्रांट करा है। Aryan Khan number one.
आखिर मन्नत हुई पूरी, अब मन्नत में मनेगी दिवाली। और उससे पहले किंग खान अपने बेटे के साथ जन्मदिन भी मना पाएंगे। छब्बीस दिन बाद आर्यन खान जेल से जमानत पर रिहा होकर घर लौट रहे हैं। शाहरुख के समर्थक खुश हैं, पटाखे जलाकर अपनी खुशी का इजहार कर रहे हैं।
मन्नत पूरी हो गई और आर्यन की भी मन्नत पूरी हो गई और वो अब मन्नत में ही आएगा।
जब से आर्यन खान का नाम ड्रग्स केस में सामने आया है, शाहरुख खान सामने नहीं आए, लेकिन आर्यन को जमानत मिलने के बाद वो पहली दफा दिखे। लीगल टीम के साथ शाहरुख खान एक फोटो शेयर करी। इसके अलावा शाहरुख के छोटे बेटे अब्राहम भी हाथ हिलाकर खुशी जता रहे थे।
आपको बता दें कि कल जब हाईकोर्ट ने आर्यन खान की जमानत याचिका को मंजूरी दे दी, उसके बाद यहां पर जश्न मनाया गया। रात भर सेलिब्रिटीज़ जो हैं वो शाहरुख और गौरी खान से मिलने यहां पर पहुंचते रहे और आज क्योंकि आर्यन खान जो हैं वो जेल से बाहर आ सकते हैं तो फैंस की भीड़ सवेरे से ही यहां पर जुटने लगी है। देख सकते हैं फैंस जो हैं वो यहां पर पहुंचने लगे हैं। कुछ देर बाद उम्मीद की जा रही है कि मुंबई पुलिस की बंदोबस्त भी यहां पर दिखाई देगी।
आर्यन के अलावा मुनमुन धमेचा और अरबाज मर्चेंट को भी जमानत मिली है। वो भी आर्थर रोड जेल में बंद है। हाईकोर्ट के ऑर्डर के बाद आर्यन और उनके दोनों दोस्तों का जेल से बाहर आने का रास्ता साफ हो गया है।
और जब ये यहाँ तक बात आ गई है तो there is no problem, we'll try our level best. इसलिए आज मैं खुद पर्सनली आया उसे दिलासा देने के लिए कि बच्चा आज इंशाल्लाह हो जाएगा।
जमानत तो मिल गई, लेकिन जब तक केस चलेगा तब तक कोर्ट ने कुछ शर्तें रखी हैं। आर्यन इस केस के दूसरे किसी भी आरोपी से कांटेक्ट नहीं करेंगे। तीनों आरोपी सबूतों से छेड़छाड़ नहीं करेंगे। अपना पासपोर्ट लोकल पुलिस स्टेशन में जमा करवाएंगे। कोई भी आरोपी मीडिया में बयानबाजी नहीं करेगा। कोर्ट की इजाजत के बिना देश नहीं छोड़ेंगे। जब भी जरूरत होगी एन सी बी को सहयोग करेंगे। इनमें से किसी भी शर्त का वायलेशन करने पर बेल रद्द कर दी जाएगी।
तो जब सीरियल नंबर चालीस तक पूरा बोर्ड खत्म होगा उसी के बाद ऑर्डर्स पास किया जाएगा। ये इंस्ट्रक्शंस कोर्ट का है अभी फ़िलहाल। हम उम्मीद कर रहे हैं कि तीन बजे से पहले तक ये सीरियल नंबर अगर चालीस तक पूरा ख़त्म हो जाता है तो हम लोग इमीडिएटली अपनी जो भी फॉर्मेलिटीज़ है, जो भी कैश बेल एप्लीकेशन वगैरह जो कुछ भी वो पुटअप करवा के जल्द से जल्द इस चीज़ को पूरी प्रक्रिया जो भी ख़त्म करवा के जेल अथॉरिटीज़ के पास मूव करके मेमो जो भी है वहाँ पे दे के वहाँ से उनको बाहर निकलवा लेंगे आज, ऐसी पूरी उम्मीद है हमें।
शाहरुख खान आर्यन से एक बार ही मिलने जेल गए थे। इस बीच वो दस मिनट ही कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात कर पाए। उधर सामान्य कैदियों की तरह आर्यन को रखा गया। जेल मैनुअल के हिसाब से हर नियम को आर्यन को मानना पड़ा। करीब तीन हफ्ते से ज्यादा का वक्त बिताकर अब तीनों आरोपी जेल से जमानत पर रिहा हो रहे हैं। हालांकि अभी केस चलता रहेगा। एन सी बी को कोर्ट में पुख्ता सबूत दिखाने होंगे जिससे आर्यन एंड कंपनी पर शिकंजा कसा जा सके। Team news nation.
एन सी बी के मुताबिक आर्यन खान ने ड्रग्स लेने की बात कबूल ली थी, जिसके बाद आर्यन की रिमांड ली गई थी। हालांकि बाद में आर्यन को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया था। जेल में करीब छब्बीस दिन आर्यन ने गुजारे, जिसमें आर्यन को सामान्य कैदियों की तरह ही रूटीन फॉलो करना था। ऐसी भी खबर आई कि आर्यन सुबह छह बजे आरती में शामिल होते, सात बजे ब्रेकफास्ट, बारह बजे लंच और शाम को पांच बजे जेल सुपरिटेंडेंट से मंजूरी के बाद कुछ वक्त बैरक से बाहर आकर टहलते। इसके बाद करीब रात आठ बजे डिनर करने के बाद बैरक में सोने चले जाते। खाने में उन्हें सामान्य कैदियों की तरह दाल रोटी ही दी गई। इस दौरान खबर भी आई कि जिन कैदियों का केस चल रहा होता है उन्हें घर से महीने में एक बार पैंतालीस सौ का मनी ऑर्डर मिल सकता है, जिसके जरिए कैंटीन से जरूरत की चीजें ले सकते हैं। आर्यन खान को भी पैंतालीस सौ रुपए का मनी ऑर्डर शाहरुख खान ने भेजा था। हमारे साथ हमारे संवाददाता धीरेन्द्र पुंडीर इस वक्त जुड़ चुके हैं। धीरेन्द्र जी, आपसे समझना चाहेंगे कि अभी क्या कुछ फॉर्मेलिटीज हैं, क्योंकि बेल ऑर्डर कल वर्बली तो आ, फैसला सुना दिया गया था कि बेल मिल गई है, लेकिन बेल ऑर्डर के डिक्टेशन में और उसके कोर्ट पहुंचने, जेल तक पहुंचने में क्या कुछ प्रोसीडिंग होती है, कितना वक्त लग सकता है और कितनी संभावनाएं आपको नजर आ रही हैं कि आज आर्यन खान जेल से छूट जाएंगे?
देखिए, अभी जो जानकारी एकदम अभी मिल रही है उसके मुताबिक डिक्टेशन शुरू हो गया है। जो फोर्टी का जो नंबर था वो सब पूरे हो चुके हैं और डिक्टेशन शुरू हो रहा है। तो मुझे लगता है कि अगर इस डिक्टेशन के तुरंत बाद वो कोर्ट दस्ती अगर कहता है तो वो तेजी के साथ ले जाकर उनको ट्रायल कोर्ट में देना होगा, जहां उनके लोग बैठे हुए होंगे, जहां उनकी टीम बैठी हुई है जो बेल बॉन्ड भी भरेगी। इस ऑर्डर के जाने के साथ वो इस पर यह माना जाएगा कि हाँ, अब इस पर बेल दे, देने के लिए जो लोग वहाँ मौजूद होंगे, जो बेल जिनके दो लोगों की जो बेल सिक्योरिटी जो लेनी होगी, उन लोगों के कार्ड और उनके वेरिफिकेशन किए जाएंगे, उनकी जो आधार कार्ड है और तमाम चीज़ें, उन पर भी मजिस्ट्रेट गौर करते हैं और वो जब उनसे संतुष्ट हो जाते हैं तो उस बेल बॉन्ड को उसको बेल बॉन्ड को मान लेते हैं, सिक्योरिटी देते हैं और उसके बाद फिर वहाँ से वो रिलीज ऑर्डर जारी जो होता है उसको लेकर वो वहाँ जेल तक पहुँचते हैं। साढ़े पाँच बजे तक पहुँच जाना चाहिए। तो वो पूरी ताकत के साथ, पूरी तेज़ी के साथ जुटे हुए हैं। लेकिन जैसा कल कहा था, मुकुल रोहतगी भी कह रहे थे कि ये प्रोसेस है, शायद शनिचर भी हो सकता है, यानी कोशिश पूरी है इस पूरी टीम की कि साढ़े पाँच बजे तक वो रिलीज ऑर्डर वो जेल तक किसी तरह पहुंचा सके। चूंकि एक इसकी प्रोसेस है, इसमें बहुत ज़्यादा उन लोगों की तेज़ी का कोई मतलब नहीं, कोर्ट की प्रोसेस होगी। तो कोर्ट किस तरह से जो काम है, तमाम कामों के बीच में ये कहा जाता है कि आम और ख़ास के बीच में अंतर नहीं किया जाएगा, लेकिन इसके बावजूद जो लोग हैं वो तो पूरी टीम उनकी एक्टिव है। तो पिनाज ये कहा जा सकता है कि वो कोशिश ये कर रहे हैं कि आज हो जाए, लेकिन समय दौड़ता हुआ दिख रहा है और अभी इस पर कह पाना मतलब क्योंकि बहुत तेज़ी से बहुत सारे काम भी हो सकते हैं, तो उसमें लगे हुए हैं वो लोग, पूरी तैयारी के साथ हैं।
जी
तो आज ये मान रहे हैं कि वो हो सकती है, लेकिन कल भी आ सकता है उनके लिए। ये दोनों चीज़ें बराबर हैं।
जी बिल्कुल जी बिल्कुल कोशिश होगी कि उनके वकीलों की, उनकी पूरी लीगल टीम की एक्सपीडेट करें, जल्द से जल्द ये जो कागजी कार्रवाई है वो पूरी हो।
जी।
एक और रात जो है, क्योंकि पहले से ही छब्बीस दिन बिता चुके हैं आर्यन, तो एक और रात जो है वो उनकी जेल में ना कटे, इसके लिए पूरी टीम जुटी होगी। जैसे ही हमारे पास अपडेट आएगा हम लगातार जुड़े रहेंगे। और काशिफ खान जो एक और नया कैरेक्टर निकल कर आ रहा है, धीरेन्द्र जी आपने उनसे एक्सक्लूसिव बातचीत की है, मैं उस पहलू पर भी आपसे आगे बात करूंगी, लेकिन उससे पहले अपने दर्शकों को बता दें कि aryan khan drugs case में कुल बीस लोगों की गिरफ्तारी हुई थी, जिसमें अधिकतर पर ड्रग्स के सेवन की धारा लगाई गई। हालांकि आर्यन के वकील ने कोर्ट में कहा है कि आर्यन के पास ना तो ड्रग्स की बरामदगी थी और ना ही सेवन था। इस केस में अब तक पांच लोगों को जमानत मिली है, जिसमें छब्बीस अक्टूबर को दो लोगों को, जबकि एक दिन पहले तीन को बेल मिली, जिसमें आर्यन खान, मुनमुन धमेचा और अरबाज मर्चेंट शामिल हैं। जेल में आर्यन खान ने तीन हफ्ते से ज्यादा वक्त बिताया है, जिसमें पांच दिन बैरक नंबर एक में और बीस से ज्यादा दिन बैरक नंबर बीस में बिताए हैं। अब ये समझिए कि इस केस में कब कब क्या क्या हुआ। दो अक्टूबर को हिरासत में लिए गए आर्यन खान, तीन अक्टूबर को आर्यन खान गिरफ्तार हुए, चार अक्टूबर को सात अक्टूबर तक एन सी बी के रिमांड में रहे, सात अक्टूबर को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा गया, आठ अक्टूबर को जमानत याचिका खारिज हुई। सात अक्टूबर हम एक बार फिर से दोहरा दें कि चौदह दिन की न्यायिक हिरासत, आठ अक्टूबर को जमानत याचिका खारिज, तीन नौ अक्टूबर को एन सी बी का जवाब दाखिल हुआ, तेरह अक्टूबर को दोनों पक्षों की तरफ से दलीलें दी गईं, चौदह अक्टूबर को अदालत ने बीस अक्टूबर तक के लिए फैसला सुरक्षित रख लिया। बीस अक्टूबर को जब सुनवाई हुई तो दूसरी बार जमानत खारिज हुई। इक्कीस अक्टूबर को हाईकोर्ट में सुनवाई की तारीख तय हुई। बाईस अक्टूबर को सेशन कोर्ट ने न्यायिक हिरासत तीस अक्टूबर तक के लिए बढ़ा दी। ये सेशन कोर्ट की बात कर रहे हैं। छब्बीस अक्टूबर को आर्यन की जमानत पर हाईकोर्ट में बहस शुरू हुई। सत्ताईस अक्टूबर को हाईकोर्ट में वकील मुकुल रोहतगी ने आर्यन का पक्ष रखा। अट्ठाईस अक्टूबर को शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट पर जमानत का फैसला आया और उनतीस अक्टूबर को रिहाई की प्रक्रिया शुरू हो गई। दरअसल आपको बताएं, आर्यन को तो बेल मिल गई है, दूसरी तरफ एन सी बी डायरेक्टर पर नवाब मलिक आरोपों की झड़ी लगाए जा रहे हैं। नवाब मलिक ने एक बार फिर से एन सी बी और समीर वानखेड़े पर हमला बोल दिया है। उन्होंने कहा है कि एन सी बी हर बार अलग अलग दलीलें पेश करने का काम करती है, केस को उलझाने का काम करती है।
जिन धाराओं को लेके केस बनाया गया था उसे किला कोर्ट में ही जमानत दे देनी चाहिए थी, लेकिन एन सी बी अलग अलग दलीलें हर बार पेश करने का काम करती है, केस को उलझाने का काम करती है, झूठी बातें करती है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जेल की सलाखों के पीछे कैसे रहें, ये इनका पहली बार नहीं, हमेशा का प्रयास रहा है, खास करके वानखेड़े के आने के बाद। जो चीज़ें बदल रही हैं, हर दिन नई नई चीज़ें, हमें लगता है वानखेड़े साहब ने सारा हथकंडा अपना लिया। हमें लगता है कि लड़ाई ये किसी के परिवार से नहीं, किसी के धर्म को लेके नहीं, मेरी लड़ाई सीधी है, जो नाइंसाफ़ी है उसके खिलाफ है।
वहीं नवाब मलिक के आरोपों पर समीर वानखेड़े ने भी पलटवार किया और क्या कुछ कहा है उन्होंने अपनी सफाई में, आइए वो भी सुनवाते हैं।
काशिफ खान को आप जानते हैं क्या? आप आरोप लगाया महाराष्ट्र के मंत्री ने कि आप उनको जानते हैं और
आप, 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 बिल्कुल बिल्कुल झूठ, absolutely lie and I can not comment, sorry, thank you very much.
और उनको जानबूझ के छोड़ा गया।
Law will take its own course. Thank you.
अब ये समझिए कि इस केस में कब कब क्या क्या हुआ। दो अक्टूबर को हिरासत में ले गए आर्यन खान, तीन अक्टूबर को आर्यन खान गिरफ्तार हुए, चार अक्टूबर को सात अक्टूबर तक एनसीबी की हिरासत में रहे, न्यायिक हिरासत में सात अक्टूबर से चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में रहे, तो ये हमने आपको बताया है। आठ अक्टूबर को जमानत खारिज हुई। आगे बढ़ते हैं। दरअसल सिर्फ कोर्ट में जमानत मिलने के बाद जेल से बाहर आने के लिए एक लंबी रिहाई की प्रक्रिया होती है, उसे भी समझना जरूरी है। इसी वजह से बेल के बाद भी काफी वक्त लग जाता है, जिसमें सबसे पहले कोर्ट से जमानत पर फैसला होता है, बेल ऑर्डर जारी किया जाता है जिसे एनजीपीएस कोर्ट में जमा किया जाता है। जो भी मुशलके की शर्तें होती हैं वो पूरी की जाती हैं। उसके बाद आरोपी के नाम से रिलीज ऑर्डर बनता है, जिसे जेल के बाहर जमानत पेटी में डाल दिया जाता है। दिन में तीन बार रिलीज ऑर्डर वाला बॉक्स खोला जाता है। अगर शाम के बाद रिलीज ऑर्डर आया तो रिहाई अगले दिन तक टाल दी जाती है। रिलीज ऑर्डर को जेल प्रशासन रखता है। फिर कैदी की मेडिकल जांच के बाद उसे जेल से बाहर परिजनों को सुपुर्द कर दिया जाता है। यहां पर छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। जो लौटेंगे इस बड़ी खबर पर आगे भी नजर बनी रहेगी।